हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Newton third law of motion के बारे में। प्रीवियस लेक्चर्स में हमने देखा बच्चों, सबसे पहले हमने पढ़ा Newton's first law of motion, जिसमें आपने पढ़ा कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट मोड में है तो वो हमेशा रेस्ट मोड में ही बना रहना चाहेगा। अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है then वो हमेशा मोशन करते रहना चाहेगा जब तक कि उन पर कोई एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स एक्ट न करे। फिर हमने पढ़ा Newton second law of motion, जिसमें आपने देखा कि जो the rate change of momentum है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है फोर्स के। ठीक है बच्चों, ये आपने न्यूटन के दो लॉ पढ़ लिए थे। आज हम पढ़ेंगे Newton third law of motion के बारे में। According to this law, every action is followed by a reaction of equal magnitude and in opposite direction. तो बच्चों, न्यूटन का जो थर्ड लॉ है वो हमें क्या बता रहा है कि कोई भी एक्शन होती है तो उस एक्शन के इक्वल मैग्नीट्यूड और अपोजिट डायरेक्शन की एक रिएक्शन भी पक्का होगी। अगर मैं इस व्हाइट बोर्ड पर 5 न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूं बच्चों, इस डायरेक्शन में, फॉरवर्ड डायरेक्शन में 5 न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूं, तो ये व्हाइट बोर्ड भी क्या करेगा बच्चों, 5 न्यूटन का फोर्स इस बैकवर्ड डायरेक्शन में भी अप्लाई करेगा। मतलब जितनी मैंने एक्शन की उतनी ही मैग्नीट्यूड की अपोजिट डायरेक्शन में एक रिएक्शन भी पक्का होगी। ये है बच्चों Newton third law of motion. समझ में आई बात? अगर बच्चों में ये हाथ जो है, ये हाथ का जो मुक्का है वो यहाँ पर व्हाइट बोर्ड या फिर कोई और ऑब्जेक्ट है, वॉल है, उस पर बच्चों मैं यहाँ से यूं मारता हूं तो देखिए मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर बहुत ज्यादा फोर्स का एक मुक्का मारा, तो मुझे क्या लगेगा बच्चों, उस वॉल की तरफ से भी उसी इक्वल मैग्नीट्यूड का फोर्स लगेगा और मुझे चोट लगेगी। अगर बच्चों मैं बिल्कुल धीरे से लगाऊं, यहां पर हल्के से हल्के से फोर्स से लगाऊं तो मुझे सामने से भी हल्का फोर्स मिलेगा तो चोट कम लगेगी। अगर बच्चों मैं जोर से मारूंगा तो मुझे चोट ज्यादा लगेगी। क्यों? क्योंकि बच्चों जितनी मैं एक्शन कर रहा हूं उतनी रिएक्शन भी आएगी, उसकी वजह से फोर्स बहुत ज्यादा हो जाएगा और चोट ज्यादा लगेगी। This law is called action reaction law. क्योंकि बच्चों इसमें एक्शन और रिएक्शन की बात कर रहे हैं तो इस लॉ का सेकंड नेम कौन सा है, न्यूटन्स एक्शन रिएक्शन लॉ। एक खास बात है बच्चों, वो ये है कि ये जो एक्शन और रिएक्शन होती है ना, वो हमेशा डिफरेंट बॉडीज पर एक्ट करती है। देखिए कैसे, action and reaction force act on different bodies. ऐसा नहीं है किसी एक ही ऑब्जेक्ट के ऊपर ही फोर्स लग रहा है उसी के ऊपर उसी के ऊपर मतलब एक्शन हो रही है और उसी के ऊपर रिएक्शन हो रही है, ऐसा नहीं हो सकता। एक्शन और रिएक्शन के लिए अलग-अलग दो बॉडीज वर्क करेगी। ठीक है बच्चों, यहाँ तक चीजें क्लियर है ना। अभी दो बॉडीज ही तो थी, इधर से मेरा हाथ था, सामने से वॉल थी या फिर व्हाइट बोर्ड था। अकेली बॉडीज के ऊपर ये न्यूटन का थर्ड लॉ है, अप्लाई नहीं हो सकता, दो अदर बॉडीज है। इसमें एक चीज को हमेशा ध्यान रखना, कोई भी फर्स्ट बॉडी जो सेकंड बॉडी पर या जो फर्स्ट ऑब्जेक्ट है वो सेकंड ऑब्जेक्ट पर जो बच्चों फोर्स अप्लाई करता है उस फोर्स को एक्शन बोला जाता है। और फिर जो सेकंड ऑब्जेक्ट फर्स्ट ऑब्जेक्ट पर बैकवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स अप्लाई करता है उसे रिएक्शन बोला जाता है। यहाँ तक बातें क्लियर है बच्चों, सारी की सारी ये चीजें समझ में आ रही है। इसके अलावा बच्चों जो स्विमिंग की प्रोसेस होती है, जो स्विमिंग की प्रोसेस है वो भी Newton's third law of motion पर डिपेंड करती है। देखिए कैसे, अगर कोई एक पर्सन है बच्चों वो स्विमिंग कर रहा है तो वो क्या करेगा, वो अपने हैंड को यूँ बच्चों आगे से लाते हुए उसको वाटर को बैकवर्ड डायरेक्शन के अंदर पुट करेगा, उस वाटर पर बैकवर्ड डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई करेगा। जैसे ही जितने मैग्नीट्यूड का वो फोर्स अप्लाई कर रहा है वाटर के ऊपर बैकवर्ड डायरेक्शन में, तो बच्चों वाटर जो है वो भी क्या करेगा, वो एक रिएक्शन करेगा। ये तो एक्शन थी, उसने अपने हाथ से वाटर के अंदर वाटर को पीछे की ओर धकेल दिया। अब क्या करेगा, अब बच्चों वाटर जो है वो उसके इक्वल मैग्नीट्यूड और जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में क्या करेगा, एक रिएक्शन करेगा। और वो उस पर्सन को क्या करेंगे बच्चों, वो उस पर्सन को आगे की ओर धकेल देंगे। उस पर्सन को क्या करेंगे, उस पर्सन को आगे की ओर धकेल देंगे। यहाँ तक चीजें क्लियर हुई बच्चों सारी की सारी। दोबारा समझिए इस चीज को, स्विमिंग की प्रोसेस को। स्विमिंग में देखिए क्या करते हैं, जो भी तैराक होता है वो अपने दोनों हाथों से पानी को यूँ पीछे की ओर धकेलता है। क्यों धकेलता है बच्चों, वो एक्शन कर रहा है। वो क्या करता है, बार बार उस मतलब किसी ने वाटर के किसी न किसी मैग्नीट्यूड को पीछे की ओर धकेलता है। जब बच्चों वाटर पीछे की ओर धकेला जा रहा है then क्या होगा, अब वाटर जो है उसी इक्वल मैग्नीट्यूड का अपोजिट डायरेक्शन में रिएक्शन करेगा। तो वो क्या करेगा, उस ऑब्जेक्ट को या फिर उस पर्सन को आगे की ओर धकेलते जाएगा। तो ये है बच्चों action reaction law of Newton. ये आपने एक एग्जाम्पल यहां पर समझा है बच्चों स्विमिंग का। इसके अलावा भी अगर मैं बात करूं कोई और एग्जाम्पल के ऊपर बच्चों, तो वो कौन सा होगा, जैसे कि आपने देखा होगा कि आप चलते हो, ठीक है, अपन वॉक करते हैं बच्चों, हमारे वॉक करने में, वॉक करने की जो प्रोसेस है वो भी Newton third law of motion के कारण ही पूरी हो रही है। देखिए कैसे, एक चीज को आप ध्यान देना, आप जब चलते हो तो कैसे चलते हो। अगर ये बच्चों प्लेन है या फिर ये अर्थ है, आपने अर्थ के ऊपर क्या रखा, ये आपका पैर है, सपोज that है तो हाथ, लेकिन इसे मानिए आप पैर है। आप यू इस अर्थ के ऊपर पैर रखते हो, फिर चलते कैसे हो देखना। आप जो पीछे का पार्ट है बच्चों उसको पहले उठाते हो और फिर पंजे से पीछे की ओर फोर्स लगा करके आगे बढ़ते हो। ट्राई करके देखिएगा कि आप कैसे चल रहे हो, उस चीज को ऑब्जर्व करके देखिएगा। आपने क्या किया, आपने अर्थ के ऊपर पैर रखा, पहले पीछे वाला पार्ट उठाया, फिर ये जो आगे वाला पार्ट है बच्चों इससे पीछे की ओर फोर्स लगाते हुए आगे चलते हो। मतलब बच्चों ये, अच्छा आप कब से सोच रहे होंगे ना कि ये डायग्राम ऐसे कैसे बना रखा है, बस डायग्राम ही ऐसा है, लेकिन अपने को जो चीजें समझनी है वो यहां से पूरी हो सकती है। देखिए कैसे आपने इस पंजे से, अच्छा बिल्कुल सीधा फोर्स नहीं लगा रहे हो बच्चों, आप देखना आप चल रहे हो ना तब आप नीचे की ओर फोर्स नहीं, आप पीछे की ओर फोर्स लगा रहे हो, मतलब यू इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हो आप। आपने इधर की ओर फोर्स लगाया एफ। तो बच्चों अभी मैंने आपको बताया था कि हर एक्शन के इक्वल मैग्नीट्यूड की अपोजिट डायरेक्शन में एक रिएक्शन पक्का होगी। तो ये जो अर्थ है वो भी एक रिएक्शन करेगी बच्चों, और उस रिएक्शन फोर्स को मैं आर से रिप्रेजेंट करता हूं, और ये अर्थ के साथ थीटा एंगल बनाएगी। चीजें क्लियर है बच्चों? अब देखिए आप, ये जो इसको मैं टू कंपोनेंट्स में डिवाइड करता हूं, ये पहला कंपोनेंट है आर कॉस थीटा और ये जो सेकंड कंपोनेंट है आर साइन थीटा। और आपके जो वॉक की प्रोसेस है उसमें ये दोनों कंपोनेंट है वो काम करते हैं बच्चों। देखिए कैसे, जो आर कॉस थीटा है ना वो तो किसके काम आएगा बच्चों, यहां पर आर कॉस थीटा है वो आपको आगे बढ़ाएगा, ठीक है, मतलब आपको फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करने में हेल्प करेगा। और जो वर्टिकल कंपोनेंट है कौन सा, आर साइन थीटा, वो आपके वेट को बैलेंस करेगा, ठीक है। आर कॉस थीटा जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो तो आपको फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करने में हेल्प करने वाला है, एंड आर साइन थीटा है वो आपके वेट को बैलेंस करेगा। तो बच्चों यहां भी देखिए कौन सा लॉ अप्लाई हुआ, यहां भी Newton third law of motion apply हुआ, एक्शन और रिएक्शन वाला। चीजें क्लियर है बच्चों यहां तक सारी की सारी। अगर मैं एक और न्यूमेरिक या एक और एग्जाम्पल पर बात करूं तो वो कौन सा होगा, जब भी बच्चों बुलेट शूट करते हैं, कोई भी राइफल से बुलेट शूट कर रहे हो तब भी आप मूवीज वगैरह में नोट किया होगा, तो आप देखिए ये राइफल है और इस राइफल से बच्चों जैसे ही बुलेट निकलती है, मतलब यहां से एक्शन हुआ, बुलेट निकली, एक्शन हुआ, तो एक रिएक्शन भी होगा अपोजिट डायरेक्शन में। तो ये जो, अ, राइफल है बच्चों वो बैकवर्ड डायरेक्शन के अंदर जोर से झटका लगाएगी। जैसे ही आप राइफल से, अ, मतलब राइफल से, अ, बुलेट शूट करते हो बच्चों, जैसे ही बुलेट आगे निकलेगी वो एक्शन होगा, तो ये राइफल है वो पीछे की ओर इसके ऊपर धक्का लगेगा, उसे रिएक्शन कहेंगे। मतलब राइफल शूटिंग में भी Newton third law of motion act करता है बच्चों। यहां तक चीजें क्लियर है। और ये जो Newton third law of motion है वो क्या करता है बच्चों, वो फोर्स की कैरेक्टरिस्टिक्स को, अ, डिनोट करता है या फिर रिप्रेजेंट करता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो न्यूटन का जो थर्ड लॉ है बच्चों वो रेस्ट मोड वाले ऑब्जेक्ट पर और मोशन कर रहे ऑब्जेक्ट दोनों पर अप्लाई होता है, दोनों पर ही अप्लाई होता है। तो आज के वीडियो में हमने किसके बारे में पढ़ा बच्चों, Newton's third law of motion के बारे में स्टडी किया कि every action is followed by a reaction of equal magnitude and opposite direction, और इसे हमने नाम दिया एक्शन रिएक्शन लॉ। और ये भी देखा कि एक्शन रिएक्शन फोर्स है वो एक्ट करते हैं डिफरेंट बॉडी पर, मतलब एक ही बॉडी पर दोनों अप्लाई नहीं कर सकते। और फिर हमने अलग-अलग एग्जाम्पल से इसको समझने की ट्राई की, स्विमिंग की प्रोसेस को समझा, वॉकिंग की प्रोसेस को समझा, अ, बुलेट वाले एग्जाम्पल से भी इस चीज को समझने की ट्राई की। तो बच्चों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।